Vidyut Jammwal का Bollywood पर आया शॉकिंग बयान। कहा, Bollywood वालों के लिए मैं हूँ घर की मुर्गी। Hello guys, welcome to First India Filmy. मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया जायसवाल। वेल, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंत में रहेगा एक सवाल जिसका सही जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक गिफ्ट हैम्पर। तो आप इस वीडियो के एंड तक बने रहिए। अब हम बढ़ते हैं हमारे खबर की ओर। खुदा हाफिज की ओटीटी सक्सेस के बाद vidyut jammwal इसका पार्ट टू लेकर आ रहे हैं। यह फिल्म थिएटर में रिलीज होने के लिए तैयार है। फिल्म के प्रमोशन में इन दिनों व्यस्त vidyut jammwal मानते हैं कि Bollywood अब भी उनके टैलेंट का इस्तेमाल नहीं कर पाया है। इंटरनेशनल पहचान मिलने के बावजूद यहाँ उनकी हालत घर की मुर्गी दाल बराबर जैसी हो गई है। खुदा हाफिज की फर्स्ट पार्ट ओटीटी पर और उसका सेकंड पार्ट थिएटर में रिलीज करने पर पूछे गए सवाल पर vidyut jammwal ने जवाब देते हुए कहा है कि उस समय कोरोना सब पर हावी हो चुका था, लोग थिएटर नहीं जा पा रहे थे। मेरा पूरा मन था कि फिल्म थिएटर में आए, लेकिन मुझे ऐसा एहसास हुआ कि अगर हम इंतज़ार करते हैं तो इससे सबसे ज़्यादा नुकसान प्रोड्यूसर को होगा। फिर हमने ओटीटी पर ही इसे रिलीज़ करवा दिया और शुक्र है हमने ऐसा किया, क्योंकि ओटीटी पर इस फिल्म ने तो मैजिक क्रिएट कर दिया। क्योंकि अब चीज़ें नॉर्मल हो गई हैं तो इसे थिएटर में हम रिलीज़ कर रहे हैं। ऐसी खबरें आई थी कि खुदा हाफिज टू के शूटिंग के दौरान एक सीन को शूट करते हुए vidyut jammwal इतने इमोशनल हुए कि रोते रोते बेहोश तक हो गए। इसके बारे में Vidyut ने किस्सा बताया और कहा कि मैं अपनी पूरी ज़िंदगी में इतना कभी नहीं रोया, इतना गम रहा ही नहीं, लेकिन इस फिल्म के दौरान मैं पिता के एक इमोशन को वाकई में समझ पाया हूँ। मुझे आज ये बात समझ आई है कि आखिर माँ-बाप क्यों कहते हैं कि वे बच्चों के लिए जान दे देंगे। इस सीन को शूट करते वक्त बहुत ज़्यादा ही मैं इमोशनल हो गया था। मैं इतना रोया कि रोते रोते बेहोश तक हो गया। हैरानी की बात यह है कि एक्शन के वक्त कभी बेहोश होने की नौबत नहीं आई, लेकिन इमोशन ने मुझसे वो भी करवा दिया। उन्होंने आगे कहा कि मैं जहाँ से आता हूँ वहाँ लोगों के बीच इतनी आशंकाएं थी कि लोग कहते थे कि तुम मुंबई के बाहर के हो, कभी एक्टर ही नहीं बन पाओगे, तुम किसी को जानते नहीं हो तो कुछ हो नहीं सकता। Vidyut jammwal ने अपनी मेहनत से आज सिनेमा की दुनिया में एक मुकाम हासिल किया है। एक्शन हीरो के रूप में इनकी पहचान इंटरनेशनल लेवल की हो गई है, लेकिन आज भी Bollywood में उन्हें टाइपकास्ट किया जा रहा है। Bollywood के इस रवैये पर Vidyut ने रिएक्ट करते हुए कहा है कि इंटरनेशनल में लोग जानते हैं कि इंडिया में एक vidyut jammwal नाम का लड़का है जो एक्शन में काफ़ी उम्दा है, लेकिन यहाँ तो घर की मुर्गी दाल बराबर वाली हालत है। आज नहीं तो कल पूरी दुनिया मुझे वो देगी जो मैं डिज़र्व करता हूँ। घर वाले यानी कि Bollywood थोड़ा टाइम लेगा। विद्युत अपने बारे में कहते हैं कि मैंने आसमान बुलंद कर लिया है। आसमान में इतनी अनंतता है कि आपको कुछ तलाशने की ज़रूरत ही नहीं है। पहले इस कोशिश में लगा रहता था कि साबित करना है, कुछ ढूंढना है, लेकिन मैं अब समझ गया हूँ कि हाथ पैर मारने से कुछ नहीं होता, आपकी चीज़ें आप तक पहुँच ही जाएंगी। मेरे प्रोडक्शन हाउस का केवल एक ही मोटिव है कि टैलेंट जहाँ से भी हो मैं उसे ढूंढ कर लाऊंगा। जितने थिएटर एक्टर्स हैं उन्हें आसमान देने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। मैं उन्हें इसलिए फील करता हूँ क्योंकि मैं उन्हीं को रिप्रेजेंट करता हूँ। मैं हिंदुस्तान के उन लोगों में से आता हूँ जिनकी सक्सेस के चांसेस बहुत कम होते हैं। मैं कोशिश में लगा हूँ कि उनकी मदद कर सकूँ। करियर में इस जर्नी में जहाँ मुझे नौ लोगों ने रिजेक्ट किया है तो किसी ने मौका तक नहीं दिया। मैं आगे चलकर वो एक इंसान बनना चाहता हूँ। रही बात फैंस की, तो उन्होंने जितना प्यार दिया है उसे देखकर मेरे दुख खत्म हो जाते हैं। दरअसल मैं उन्हें फैंस तो मानता ही नहीं, मैं उन्हें दोस्त समझता हूँ। जब भी कोई मिलता है तो मैं ज़रूर कहता हूँ कि मेरे दोस्त बनोगे। तो दोस्तों, वक्त हो गया है हमारे आज के सवाल का। खुदा हाफिज़ के फर्स्ट पार्ट में vidyut jammwal के कैरेक्टर का नाम क्या था? आपको बता दें कि खुदा हाफिज़ चैप्टर टू अग्नि परीक्षा आठ जुलाई को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। इसका फर्स्ट पार्ट काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आया था और अब इसके सेकंड पार्ट के लिए फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड नज़र आ रहे हैं। फिल्म के ट्रेलर ने ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बज़ क्रिएट कर दिया है और इसके गाने भी सोशल मीडिया पर ट्रेंड हो रहे हैं। आप vidyut jammwal को फिर से एक्शन मोड में देखने के लिए और उनकी नई फिल्म में उनके नए किरदार को देखने के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। सिनेमा से जुड़े लेटेस्ट खबरें जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आप देख रहे थे first india filmy.